यह सची कहानी खुदावन येशो की है जो 2000 साल पहले रहते थे हमें पता नहीं कि बच्चों को येशो के बार में कैसे पता चला पर शायद ये कुछ इस तरह हुआ होगा कि इसी ने तुम्हें देखा मुझे नहीं मुझे भी नहीं तुम्हें शायद नहीं ठीक है चलो चले चलो कि तुम कुछ भी कहो मैं सचुच बानता हूं कि येशो को खुदा ने भेजा है क्योंकि वह मुझे करता है ये जादू भी तो हो सकता है वरना ये बात कैसे समझाओ यह जो बात है जोएल मुझे सम्झानी की जरुवत ही नहीं ऐसे मुझे तो सिर्फ खुदा भाप ही कर सक तुम्हारा मतलब है जैसे अंधों को आखें देना हां मुझे इस पर जरा भी भरोसा नहीं मुझे है सारा तुम यहां क्या कर रही हो बहुत कुछ ने मुझे बारे में सब कुछ बताया है उनकी पैदाइश कैसे हुई और बहुत कुछ यजीम दास्तान है मरियम एक लड़की थी जो नार्शत में रहती थी उसकी शाधी नहीं हुई थी और यूसफ नाम के एक लड़के से होने वाली थी एक दिन खुदावन ने जब्रायल फरिष्टे को भेजा खौफ ना कर मरियम खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है देख तू हामला होगी और बेटा जलेगी उसका नाम यसू रखना ये कैसे होगा मैं तो कमारी हूँ रूख लकुद्स तुझ पर नाजिर होगा और इसी सबब वो मौलूद मुकंदस खुदा का बेटा कहलाएगा और उसकी सर्तनत का आखिर ना होगा फरिष्टे से मर्यम डरी नहीं अगर फरिष्टा मुझसे बात करता तो मैं जरूर डर जाता फिर क्या हुआ नासरत के रहने वालों सुनो हुकुमत ने एक कानूर मनाया कि सभी लोगों को उस चहर जाना होगा जहां उनके पैदाईश हुए थी और अपना नाम लिखवाना होगा कागजों पर दश्टखत करने होगे इसलिए यूसुफ मर्यम को लेकर बैतलेहम शहर गया जहां वो पैदा हुए थे जब वो बैतलेहम पहुचे तो वहां बहुत फीर थी और ठहरने की कोई भी जगा नहीं थी यूसुफ को ठहरने के लिए सिर्फ तबीले में ही जगा मिली मतलब इस तरह की कुछ-कुछ ऐसा ही और उसी रात नान्हा ये शुपैदा हुआ तब ही एले के पास पहाड़ी पर कुछ चरवाहे अपनी फेड़ों की रखवाली कर रहे थे तब ही एक आएक उन्हें एक फरिष्टा दिखाई दिया आज दाउत के शहर में तुम्हारी नजात के लिए मसीर खुदावन पैदा हुए है जरवाहे नन्हे येशु को देखने एकदम चल पड़े उन्हें चर्णी में रखा हुआ था यकीन नहीं आता ना ऐसे ही एक बत्से में जिसमें मैं अपने गदे को चारा देती हूँ पैदाइश के बाद मर्यम और यूसफ येशु को येशु को येरुशलम की हैकल में लाए वो एक ऐसे इंसान से मिले जो सटमच खुदा से मौबद करते थे नाम था शिमॉन खुदावन अपने बंदे को अपने कौल के मुताबिक सलामती से रुखसत कर खुदा ने शिमान से बादा किया था कि वो येशु को देखे मेंना मरेंगे नहीं वो बच्चा येशु खुदावन का चुना हुआ था जो बड़ा होकर सारी दुनिया के सब लोगों को माफ करेगा उन सब बुरी बातों के लिए जो वो सोचते कहते या करते हैं जिने खुदा गुना कहते हैं येशु छोटे बच्चे थे और अब वो आदमी है हमारी तरह बच्चे नहीं है जरूर थे मेरी दादी ने मुझे बताया कि जब येशु बारा साल के थे मर्यम और यूसुफ उन्हें यहां येरुशनम लाए येशु हैकल में गए और मजभी रैनुमा उससे बात चीत करने लगे ऐसे सवाल पूछने वाला किसका बच्चा है वो नासरत से है हमने सोचा कि उसने हमें छोड़ दिया महरबानी से उसके जोश के लिए माफ करें इसके बाद येशु अपने बालदैंग के साथ खर वापस चले आए जैसे वो बड़े होने लगे हर दिन और अकलमन्द होते गए उसके रास्ते सीधे बनाओ हर एक घाटी भर दी जाएगी हर एक दिन येशु अपने फालतात थाए योहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से मिलने गए योहन्ना उन लोगों को बप्तिस्मा देते जो खुदा का हुप मानना चाहते थे उस दिर उन्होंने येशु को भी बप्तिस्मा दिया और जो लोग वहां थे उन्होंने आसमान सिर्फ खुदा की आवाज सुनी और खुदा ने कहा तुम मेरे अजीज बेटे हो तुम से मैं खुश हूँ अच्छा फिर क्या किया उन्होंने उन्होंने शहर शहर खूंब कर लोगों को खुदा के बारे में सिखाना शुरू किया कैसी हो खेकू येशू वाबस नासरत गए जहां उनकी परवर शुई थी एक दिन वो हैकल गए और वहां मजभी रहनुमाओं ने उन्हें खुदा की किताब पाक कलाम पढ़ने को कहा पाक कलाम का जो हिस्ता येशू ने पढ़ा उसमें लिखा था कि खुदा येशू को भेजेंगे ताकि सारे लोग हमेशा खुदा के साथ रह सके खुदावंद की रूह मुझ पर है उसने मुझे इसलिए चुना है कि मैं गरीबों को खुशखबरी सुनाओं उसने मुझे इसलिए भेजा है कि असीरों को रहाई और अंधों को बीनाई दू मजलूमों को चुडाऊं और ऐलान करूं कि वो वक्त आ गया है जब खुदाव हमारा मस्या को आएगा यह जफताद है कलाम का जो हिसा आज आपने सुना है वो साबित हो गया कलाम पूरा हुआ लेकिन यह वादा तो मसी पूरा कर सकता है मैं तो में बताता हूं कोई पेगंबर अपने वतर में इज़त नहीं पाता और भी है ये शू करिल की जील तक गए कश्टी को गहरे पानी में ले चलो और अपने साथियों के साथ मचली पकड़ने के लिए जाल डालो है मालेक हमने रात भर मेहनत की है मगर मिला कुछ भी नहीं अगर आप कहते हैं तो हम जाल डाल देते हैं याकोब यहो ना याकोब यहो ना जल्दी किस्टी लाओ हमारी मुदद घरो जल्दी किस्टी लाओ हम तो पहली मश्रूब है जाए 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 लगता है तब ही पत्रस समझ गया कि येशु खुदा का बेटा है पर पत्रस डर गया उसने अपने जिन्दकी में बहुत से गलत बाते की थी वो समझ नहीं पा रहा था कि कैसे इतने पाक और अजीम येशु उस जैसे गुनागार को कबूल करेंगे खुदा मन्या से चले जाए मैं गुनागार इंसान हूँ तुम खाफ मत खाओ मुझे चलना चाहिए हाँ मुझे भी चलना चाहिए मैं चलू अच्छा मिलते हैं मिलते हैं और तुम कहा थे बेंजमिन फिर अपने दोस्तों के साथ बाहर थे हाँ या कैलिप वहाँ भी धा मैंने कितनी बार कहा है मैं नहीं चाहता तुम उस लड़के के साथ रहो तुम्हें पता है उसके अबबा येशु की उन जूटी कहानियों को मानते हैं क्यों क्या वो गलत है हम मानते हैं कि खुदा हमारे लिए एक अजीम बादशाह भेजेंगे तुम्हारे दोस्त के अबबा मानते हैं कि वो जो चर्नी में पैदा हुआ था वो ही बादशाह है बकवास है ये अगर कहले कि अबबा सही हुए तो नहीं बेंजमिन हम इस पर और बहस नहीं करेंगे ठीक है उसको पकारो जब तक वो करीब है शरीर अपनी बुरी राह तर्क करे और ना रास अपने ख्यालों को जब वो खुदावन की तरफ रुजू करेगा तो वो उस पर रहम करेगा क्यूंकि वो फैयाजी से माफ करता है तुम खुशी से बाहर जाओगे और सलामती से लौटोगे शलो शलो मैं बताते हो क्या हुआ मैं वहां मौजूद थी हमें बताओ क्या क्या येशू हैकल में खुदा के मौबबत के बारे में बता रहा था हैकल के अंदर जबर्दस हुजूम था और उससे भी ज़्यादा लोग बाहर खड़े थे हर आदमी येशू को देखना चाता था येशूम येशूम मैं अर्स करता हूँ मेरी बच्ची को बचा ले हजूर रहत करें वो सिर्फ बारा परस किया और मर रही है पराई करां मेरे साथ है याई याई इनको तन्हा रहने दो येशूम तुम्हारी बेटी मर गई है अब उस्तान को तकलीफ ना दो दो मत फक्त एतकादर को बच्चाईगी जहांक, मेरी बेटी इसे कुछ खाने को दो लेके अन्मी ये कैसे हो सकता है सचमुच ऐसा ही हुआ, तुमको मालूम नहीं वो सचमुच बीमार थी मेरे अबबा कहते हैं कि येशू के ऐसे दोस्त हैं जो बुरे काम करते हैं, वो कहते हैं कि वे सब गुनेगार है मेरे वालिद ने बदाया है कि एक शक्स जिसका नाम मत्ती है वो शहर में दाखिल होने वाले लोगों से महसूल वसूल करता है मेरे साथ हाओ मत्ती उन 12 लोगों में से एक है जिन्हों येशू ने अपने शागर्द होने के लिए चुना है वो उसके मेबूत दोस्त है और उसके साथ हार जगा जाकर खुदा के बारे में बताते हैं उनमें शेमान जिसका नम पत्रस है पत्रस का भाय अंवियास याकूब यहूना फिलिपूस बर्थलमें रहां मत्ती थोमा दूसरा याकूब दूसरा शेमान याकूब का भाय यहूदा और यहूदा इस्क्री ओती तुमको यह सब कैसे याद है वो बहुत अशियार है तुम्हें यही लगेगा क्योंकि तुम भी बेवकूफ हो मैं नहीं हूँ अपने गधे की तरह बिल्कुल बेवकूफ और नामकूल हो वो मेरी दोस्त है तुम किसको नामकूल कह रहे हो इसे अकेला छोड़ दू अच्छा और दर्द होता है अगर इसके सफाई न की गई तो और खराब हो जाएगी क्या हुआ वो लड़ पड़ा मैं तुमसे नहीं पूछ रहा लिया माफ कर दो मेरा कैलिप से जखड़ा हो गया वो येशु के बारे में गुफ्तगो कर रहते वो लोग सारा के अस्तबल में मिलते रहते हैं येशु के बारे में बाते करने से कोई फाइदा नहीं वो हमारा बात्षयान नहीं है और ना कभी होगा अब बाब मुझे लगता है येशु सच मुछ खुदा के बेटे हैं बस बस क्या आप बेकार जादा सक्ती नहीं कर रहे हैं इस बच्चे पर मुझे नहीं लगता लेकिन ये मामला जल्दी खत्म हो जाएगा मैंने सुना है कि येशु के पेशकारों में गद्दार भी हो सकता है अगर ये बात सच हो तो वो हमारे लिए मुसीबत नहीं बन सकता अपने दुश्मनों से महपत करो नफरत करने वालों से भलाई करो लानत करने वालों के लिए बरकत चाहो और तैखीर करने वालों के लिए दूआ करो अगर कोई तुम्हारे एक गाल पर तमाशा मारे तो दूसरा भी उसकी तरफ पहर दो जो तुम्हारा चोगा मांगे, उसे अपने कुर्टा भी दे दो जो कोई तुमसे मांगे, उसे दे दो और अगर कोई तुम्हारा माल ले ले, तो उससे वापस ना तलब करो दूसरों से वही करो, जो तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें मैं इस आदलों को जानना चाहता हूँ तुम्हारे खैल में क्या वो मसी है? जब उसने मसी कहा तो उसका क्या मतलब था? वे हैकल में यही बात कह रहे थे, मसी हा का मतलब मसा किया हूँ और आओ, हम उसके पीछे चले आप दो आप दो खालू नूचला ना है क्या यह बहत्रीन खाणा नहीं है? जब आप बहुर्ब था? जो मसी ने किया है कि तुम्हारे कि अद्शू कि फिसने महसूल लेने महता कर दोस्तिकी है यह यह यहां क्या कर रही है? मालू नहीं यह क्या कर रही है अगर यह हकीकतन मसी होता तो जान चाता कि यह कौन है इसको इल्म होता कि वो कैसी गुनागार है मैं इस औरत को जानता हूँ शमू मैं तुझे कुछ बताता हूँ एक साहुकार के दो खर्जदार थे जिने खर्जदीना था एक को चानदी के पांच सो सिक्के और दूसरे को पचास दोनों मेंसे कोई भी खर्जदाना कर सका उसने दोनों को माफ कर दिया उन मेंसे कौन ज्यादा महबब दिखाएगा मेरे ख्याल में वो जिसकी ज्यादा माफी हुई दुरूस्त कहा तुमने इस औरत को देखते हो मैं तुम्हारे घर आया तुमने मेरे पाउं दोने को पानी न दिया मगर इसने मेरे पाउं अपने आस्वों से दोए और अपने बालों से खुश्क किए तुमने बोसे से मेरे अस्तक्बाल ना किया अगर जब से मैं आया हूँ इसने मेरे पाउं चुमना न छोड़े तुमने मेरे सर पर डालने को तेल न दिया अगर इसने मेरे पाउं पर कीम दिये तर डाला मैं तुम्हें बताओं चुम्कि इसने ज्यादा मुहबत दिखाए, इसके गुनाह भी जो ज्यादा थे माफ हुए। लेकिन जिसके गुनाह कम माफ हुए, वो कम माफ दिखाता है। तुम्हारे सब गुना माफ हुए। तुम्हारे एमान ने तुम्हें बचा लिया, सलामती से जाओ। मुझे उठाएं। मेरे कंतर पर बैठ जाओ। मज़र आता है। मुझे यसु नज़र आ रहे हैं। वो नभी, देखो इदरी आ रहा है। एक बीच बोने वाला बीच बोने निकला। और जब इच के चट्टा दिया तो कुछ राके कनारे गिरा और रौंदा गया। और कुछ को हवा की चिडियों ने चुक लिया। और कुछ बीच बत्री जमीन पर गिरा। और जब होगा तो नमीन मिलने की वज़ा से वहीं सूख गया। और कुछ बीच ज़ाडियों में जा गिरा। और ज़ाडियों ने उसको छुपा लिया। और दबा लिया। और कुछ बीच अच्छी जमीन पर गिरा। और उगा और बहुत सब फ़ल लाया। एक बीच सौ गुना ज्यादा। इस तमसील का मतलब ये है। ये बीच खुदा का जिन्दा कलाम है। और वो बीच जो राख के कनारे गिरा से मुराद है जो कलाम सुनते हैं। मगर इबली साकर पेगाम उनके दिलों से चुरा कर ले जाता है ताके वो कहीं एमान लाकर बच ना जाएं। वो भी जो पत्रिली जमीन पर गिरा से मुराद वो हैं जो कलाम सुनकर खुशी से कुबूल करते हैं। मगर जड़ नहीं पकड़ते। उनका इमान वक्ती होता है। और जब आजमाईश आती है तो वो फिर जाती है। वो भी जो ज़ड़ियों में गिरा से मुराद ऐसे लोग हैं जो सुनते हैं। मगर दुनिया की फिकर, दौलत और जिन्दगी की आसाइश ये उन्हें आत अबाती हैं। और उनका फल कभी पकता नहीं। लेकिन वो भी जो अच्छी जमीन पर गिरा। इसे मुराद वो लोग हैं जो पेगाम सुनकर अच्छी और फार्मा बरदार दिल से कुबूल करते हैं। और बरदाश्ट करके बहुत सब फाल लाते हैं। लिए तरफ्ट अबात ग्तोम करने। भू आलेड अज्वार दिल और फाहू कक्रया हैं। ए इसोग, तेरे हमें दूबॺ रही है। हम खूप रहे हैं। हम दर रहे हैं, हमें बचाओ, हम बताएंगे, बचाओ हमें तुम्हारा इमान कहां गया मुझे ये पसंद है, क्या क्या बच है इसकी? नेथन, नेथन क्या तुमने सुना, येशू आ रहा है वो यहीं आ रहा है, वो शेहर के बाहर आ रहा है चलो हमें चलते हैं, हाँ चलो बेंजिमिन माफ कर दो, मैंने तुम्हें मारा, क्या मुझे माफ करोगे? मालिक, अब लोगों को भेज दीजिए, ताकि वो करीबी शेहरों और ध्यातों में जाकर अपने खाने पीने का कोई बंदोबस कर सकें, ये तु बिलकुल विरान जगा है तुम खुद दिने खाने के लिए कुछ दो हमारे पास सिर्फ पांच रोटियां और दो मचलियां है मुबारक है तू खुदावन दाए हमारे खुदा, काइनात के बादशाओ जो जमीन से रोटियां पैदा करता है ये तु बुचाज़ा है वादा वादा कुछ दूबार कर दो ये तु आदाए हमारे खुदा भीद दो वादाए हमारे खुदाश्य पांच के वादाए हमारे खुदाए है झाल झाल, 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 झाल. तुम कहा थे अब्बा मुझे आपको सच बताना ही होगा हम सब येशू से मिलने गए थे क्यों मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा जबकि मैंने अपने आखों से देखा उन्होंने दो मचलियों और पांच रोटियों से पूरी भीड को खाना खिलाया जोनाथन हो सकता है यही हकीकत में मसीह हो तुम इस पागलपन पर कब तक यकीन करोगी पताए हम क्या करें कलाम में क्या लिखा है और तुम उसे कैसे समझते हो खुदावन अपने खुदा से अपने सारे दिल अपनी सारी जान अपनी सारी अकल से महापत रख और अपने पडोसी से अपने मानित प्यार कर ठीक कहते हो ऐसा करो तुझी होगे मेरा पडोसी कौन है एक मरतबा एक आदमी यरुशिलम से यरुख की तरफ जा रहा था डाकून उसे घेर लिया मारा पीटा और अद्मुआ करके छोड़ गए ऐसा हुआ के एक काहन उधर से गुजरा जब उसने उसे देखा तो रस्त तक करतरा कर चला गया इसी तरह एक लावी भी उधरा निकला उसके करीब गया देखा और दूसरी तरफ निकल गया फिर एक सामरी ने जो उसी रह पर सफर कर रहा था उसादमी को पड़े पाया जब देखा तो उसकी हालत पर तरस आया वो उसादमी के पास गया तेल और मेंसे उसके जखम साफ किये और उन पर पट्टी बंदी फिर उसको अपनी सवारी में डालकर सराय में ले गया जहां उसकी खबरगीरी की अगले दिन सराय के मालक को चांदी के दो सिक्के दे कर कहा इस आदमी की खबरगीरी करना मैं वापसी पर जितना इस पर खरचाएगा आदा कर दूँगा इन तीनों में से इस शखस का जो डाकू में घर गया था तुम्हारे ख्याल में कौन बड़ोसी ठहरा जिसने उसे बचाया तुम भी ऐसा ही करो चोटे बच्चों को मेरे पास आने दो उन्हें मना न करो क्योंकि आस्मान की बादशाही ऐसों ही की है मैं सच कहता हूँ जो कोई ख़दा की बादशाही को बच्चे की दरा कुबूल नहीं करता जो कोई इस बच्चे को मेरे नाम से कुबूल करता है मुझे करता है और जो कोई मुझे कुबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कुबूल करता है तुम में जो चोटा है वो ही बड़ा है भई यहां से विसू नासरी जा रही है क्या चाहते हो मैं तुम्हारे लिए क्या करूँ यह कमित देख सकूँ तो लो देखो तुरे इमान ने तुझे अच्छा किया नसर आ रहा है मैं देख सकता हूँ देख सकता हूँ यह आधी यकीन नगी है मेरे खुदावन मेरे माले कुझे बचाईए ए खुदावन हमें बचाईए हमें बचाईए खुदावन की तारी वो खुदावन हमें सची राह दिखाईए पर दो रहे वहां यह दो आदमी उस देरक पर क्यों चड़ रहा है उकदमे छोटा है कि वो भुजूम के पार देख सके कि नीचे उतरा जखाई आज मुझे तेरे घर में रहना है तेरे घर इसके घर में कौन रहना पसंद करेगा अरे उतर रहा है उतर रहा है इसकाय उसको कैसे जब कर रहा है तो सबको मिलनी चाहिए पड़ा होड़ा और पिए अवाकर बढ़ा है सबको मिलेए सुनो, मैं अपने माल का आधा इसा गरीबों को, और अगर मैंने किसे का नहक ले लिया है, तो वापिस करता हूँ, वो भी चार गुना. यकिन नहीं आता, एक मसूल लेने वाला मसूल के रकम वापस लोटा है, नामुम्किन. आज इस घर में नजात आई है, क्योंकि ये आदमी भी इबराहिम की नसल से है, इबन आदम खोये हूँ को ढूंडने और नजात देने आया है. सुनो, हम सब ये रुशलम जा रहे हैं, वहाँ इबन आदम के हक में नबियों की मार्फत हर बात पूरी होगी, वो गैर कौमों के हवाले किया जाएगा, उसका मजाब उड़ाया जाएगा, वो उसकी तैकीर करेंगे, उस पर थूकेंगे, उसको कोड़े मारेंगे और कतल कर अगर वो तीसरे दिन जी उठेगा, कैसी हो सारा, हाँ, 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 ये जा कोई कुछ फर्क सी है, सारा का गजा खो गया है, वो खो या नहीं है, मैंने सवारी के लिए किसी को दिया है, तुमारे गद्धे को कौन ले जाना चाहेगा, रबी अपने शागतिन को चुप होने का हुकम दे, तुम्हे मालूम हो, अगर ये चुप हो जाएंगे, तो पत्थर खुद बखुद चिलाना शुरू कर देंगे, अमन, इसाद, सहेद! मसी नाराज क्यों लग रहा है, उन लोगों ने हैकल की बज़ा इबादतका को तिजारत के मंड़ी बना दिया है, ये लिखा है, मेरा घर खुदा का घर होगा, मगर तुमने इसे टाकूं की खो बना दिया है, वो मेरे जानवरों की तरह आरे है, इसे रोको, इसे रोको भी! ये तो बहुत कम है, इसे ज्यादा नहीं दे सकती? मैं बताता हूँ, इस गरीब बेवा ने सबसे ज्यादा डाला है, क्योंकि उन सबने तो माल की फरावानी से नजर का चंदा डाला, मगर इसने नादारी में जो कुछ इसके पास था, डाल दिया! उस्ताद, आप सच फर्माते और सच ही सिखाते हैं, हम जानते हैं कि आप किसी आदमी की तरदाज नहीं करते, और सच्चाई से खुदा की रह की तालीम देते हैं, हमें बता, क्या रूमी हुकुमत को जजिया देना हमारी शरीयत मताबिक रवा है या नहीं? खुदावन यह आपका फासने की चाल है? लगो मुझे चांदी का एक सिखा दिखाओ. एक चांदी का सिखा? बताओ इस पर किस की शकल बनी हुई है? कैसर! अब जो कैसर का है, वो कैसर ही को दो. और जो खुदा का है, वो खुदा को. अब बताओ बोलते क्यों नहीं, बोला, बोला, बोला! अब बताओ, बोला, बोला! वो उदे को पत्रस, तुम्हारी समय में वो क्या कर रहा है? शायद वो ईदे फसा के लिए खाने का समान खरीद रहा है. मेरी बड़ी आर्जू थी कि दुख सहने से पहले मैं ये फसा तुम्हारे साथ खाओ. मैं तुम्हें बताता हूँ, मैं इसे तुम्हारे साथ कभी नहीं खाओंगा जब तक वो खुदा की बादशाही में पूरा ना हो. मुबारक है तू, ऐ खुदावंद, इस काहिनात के बादशाह, जो बेल से फल पैदा करता है. इसे लो और आपस पे बाट लो. मुबारक है तू, ऐ खुदावंद, काहिनात के बादशाह, जो जमीन से रोटी पैदा करता है. यह मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है. मेरी याद में यही किया करो. यह प्याला मेरे खुन में नए आहिद है, जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है. मगर देखो, मेरे पकड़वाने वाले का हाथ मेरे साथ मेज पर है. बेशक इबने आदम तो जैसा खुदा ने ठहराया है मरेगा, मगर अफसोस उस पर जिसके वसीले से पकड़वाया आजाए. यह नहीं हो सकता, यह नहीं हो सकता, नाममकिन. घद्दार का नाम बताए खुदावन. खुदावन, मैं आपके साथ कैद होने को भी तयार हूँ, बलके मरने को भी. तुझे बताओं पत्रस, आज मुर्ख के बांग देने से पहले तू तीन बार इंकार करेगा कि तू मुझे जानता है. माचले से फसला कर लिया है. जानतान, ये क्या है? लगता है कि बाद्शाह कहलाने वाले की बाद्शाही का खात्मा होने वाला है. मुझे अभी अभी मजलिस से खबर मिली है. इसके साथियों में से एक यहूदा इस क्रियूती ने इसको गिरिफतार कराने का वाइदा किया है. वो उससे इस तरह की बाते कैसे कर सकते हैं? कोई फिक्र नहीं. सिर्फ तीस चांदी के सिके. आज रात, वो यहूदा को गिरिफतार करने वाले हैं और देख रहे हैं कि किसी तरह बचने ना पाए. नई. नई, नई. नई. यहूदा. क्या तू बोसा लेकर एपने आदम को पकड़वाता है? तुदावन, आप जाएं तहामीने. चलो इसे गिरिफतार करो. बस करो, बहुत हो चुका. मॉजज़ा? क्या तुम मुझे डाकू समझकर तलवारें और लाठीयां लेकर निकले हो? मैं हर रोज हैकल में तुम्हारे साथ था तो तुमने मुझे पर हाथ न डाला. लेकिन यह तुम्हारे गड़ी है. और तारीकी का अख्तियार है. इसे गिरिफतार करो. यह जुबा बाच्या पहनते हैं. जड़ा बताओ तो क्या होने लगा है? बाच्या स्रामत क्या आप हमें बचाएंगे? क्या आप हमें नजात दिलाएंगे? यह आत्मी भी यसु के साथ था. मैं तु उसे जानता तक नहीं. मैंने इनको एक साथ देखा था. यह जानता नहीं दो एक साथ भी यहाँ. मैं नहीं मैं तो नहीं? . . . . . यह आदमी भी येसु के साथ था फिर ये भी तो गलीली है वो रहने दो या पता नहीं तुम क्या कह रहे हो हुँँँँँण च यह आद साथ नेतन नेतन क्या हुआ बेंजयमिन जल्दी आओ ये शु तकलीफ में है जल्दी करो हमें दूसरे को बुलाना है तुझे किसने मारा है बता नपूबत कर अब कौन मारेगा बस करो मैंने कहा बस करो इसे मजलस में पेश करो चलो हमें बताएं क्या आप ही मसी हैं अगर मैं तुम्हें बताओं तो तुम मेरे यकीन नहीं करोगे और अगर मैं तुम से एक सवाल पूशे तो तुम जवाब नहीं दोगे लेकन अब से लेकर अबने आदम कादर मुतलग की दाहनी तरफ मैठा करेगा तो क्या तुम खुदा के बेटे हो तुमने कहा मैं हूँ इसको ये कहने का अख्तियार किस ने दिया है इसने जो कहा हमने कानों से सुना है इससे प्लातूस के पास ले चले बिलकुल इसे खत्म कर तो खत्म गियेश्यो को पेंतूस प्लातूस के पास ले जा रहे है पेंतूस प्लातूस? रोमी हाकिमों में जालिम उसने सैक्र लोगों को सलीप पलटका कर मार डाला है चलो और तुम सुभा सवेरे यहां क्या लेने आगे हो यह आदमी लोगों को बिगार रहा था इसने हेकल के बाजार में हल्चल मचा दी थी इसकी सजा क्या होगी इससे सजा दो मुझे इस आदमी को सजा देने की कोई वज़े नज़र नहीं आती हमारे खाल में यह मुझरिम है वो कैसर को जज़या देने से मना करता है वो मस्यूने का दावा करता है और बाज़्चा भी बाज़्चा? क्या तु यहुद्यों का बाज़्चा है? तुम ही यह कहते हो शुरू तो उसने गलील में किया था अब यहाँ भी आ गया है गलील में क्या यह आदमी गलीली है? फिर इस मौामले को हरुदी सी निप्टाएगा वो अभी यरुशलम मी है ना इसे वहाँ ले जाओ तुम अपने आपको क्या समस्ते हो और वो क्यों है जिनको तुम शागर्त कहते हो? सुनने में आया है कि तुम बहुसते निशान दिखाते हो मुझे भी तो कुछ दिखाओ मेरे आका यह सब लोगों को बिगार रहा था यह अपने आपको बादशाह कहता है यह आदमी बादशाह बादशाह सलाम हाद इसे खूब मारो इसे पला तो उसके पास ले जाओ यह उसका सुबा है इस आदमी ने मौत के लाए कोई काम नहीं किया मैं इसे कोड़े लगवा कर छोड़े देता हूँ आप हर साल इस एद के मौके पर एक आदमी छोड़ देते हैं हम छुड़ाते हैं बराबा को और इस आदमी खत्म करते हूँ हमें बराबा दे लेगे इसे सलीब दो इसे सलीब दो तू तू इसे कोड़े लगवा इसे सलीब दो इसे सलीब दो इसे सलीब दो इसने कोड़े गीआ इसने कुछ ने पी किया पीचे अजाब आब निकलो, नहाज़गा जाब आज़गो राश्टसाम करें किसलेटो, पिसलेटो किसलेटो किसलेटो क्या उसे मार डालेंगे? जाओ, मैं कहता हूँ, मार जाओ चलो, चलो क्या तुम्हारा क्या नाम है? शमाउन करीमी सरकार इदार आओ इचिंह तुम्हारा view किसलेटो इचिंह इचिंह किसलेटो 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 इधर आप जर्दी करो जर्दी करो अब तम चलो आप चलो हंतत हुआएए उर्व हरो। बान्यमालिरस यह धिली करों! मैं बाप इन्हें माफ कर क्योंकि यह नहीं जानते क्या करते इसने औरों को बचाया अपने आप को बचाए हाँ अगर तु मसीह है तो अपने आपको बचा और सलीम से नीचे उतारा हमें अपना कोई मोजज़ा देखा हाँ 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 उस निशान का क्या मतलब है उसका मतलब है यहुद्यों का बाच्छा अखर ये शुपाच्छा है तो लोग उसके साथ ऐसा सो लोग क्यों कर रहे हैं मुझे नहीं मालूम हाँ जौनतन यहाँ तुम समस्ते हो हुआ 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 है हुआ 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 है मैं अपनी रूफ तेरे हाथ हूँ मैं देता हूँ मैंने उस्ताद के लिए कबर तयार कर ली है मैं उसकी लाश ले जाओंगा तुम ले जा सकते हो मैं तुम्हारी मदद करूंगा पर जल्दी करो सबस्ट शुरू होने वाला है मैं एबयू मैं तुम्हारी वाला हुआ है और दुम्हारी तुम्हारी मुझे यकिन नहीं आता हम कभी येशु को ना देखेंगे सरा ठहरो क्या तुम्हें याद नहीं कि येशु बार बार क्या कहता था क्या मुझ्छी याद है कि खुदा वन येशु ने क्या कहा था कि मैं तीसरे दिन जी उठूंगा एज पातलो का वर अपया वेशु था रिया है तुम्हें येशु बातलो कॉप पर ये। पुर्दों में क्यों ढूनती हो वो यहां नहीं बलके जी उठा है याद करो कि जब वो गलील में था तो उसने तुम से क्या कहा था इपने आदम गुनागारों के हवाले किया जाएगा और मस्तूब होगा और तीसरे दिन जी उठेगा सुनो पथर लुड़का हुआ था हम दाखल हुई और खुदावंद का बदन गाइब गायब क्या खुदावंद का बदन गायब था और दो आदमी हम पर जाहिर हुए फिष्टों की मानन चमकते सफेद लिबास और हमसे कहा तुम जिन्दों को मुर्दों में क्यूं ढूंटी हो ये सच है इसका क्या मतलब हो सकता है ये सच हो सकता है हमने उन्हें देखा था आप खुछ आकर देख ले कबर खाली थी और कुदाम जाज चुके थे पत्रस हमारा यकीन करो वाकी खुदावन जी उठे हैं वो शमौन पर जाहिर हुए थे हम तो रह में भी उसे पहचान न सके जब उन्होंने रोटी तोडी तब पता चला अमा उसमें उनका माजाना अजीव है तुम्हारी सलामती हो तुम घबरा क्यों रहे हो तुम्हारी जहन में शक कहां से आगए देखो मेरे पाउं और हाथ देखो और जानो के मैं ही हूँ चू कर देखो तु जान जाओगे रूख के गोश्ट और हड़ी नहीं होती जैसा मुझ में देखते हूँ ये मेरी वो बाते हैं जो मैंने तुम से उस सक कहीं जब मैं तुम्हारे साथ था कि हर एक बात जो मेरे मतालख मुसा के तौरह जाएत नब्यों के सहाइफ और जुबूर में लिखी गई पूरी हो इन में यूं लिखा है जरूर है कि मसीद दुख उठाए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे और उसके नाम से तमाम कौमों में तौबा की और गुनाहों की माफ़े की मना दिखी जाएगी अब्तिदा यरोशिलम से होगी जब कैलिब ने मुझे बताया ये शुख खुदा का बेटा है मैंने नहीं माना फिर मैंने ये शुख को मौज़े करते देखा और उन्हें खुदा की प्यार के बारे में बताते हुए सुना मैंने देखा उन्होंने ये शुख को कैसे सताया उन्हें बुरी तरह पीटा और कीले ठोकर रूस पर चड़ाया और मरते हुए देखा फिर उनकी लाश उतार कर ले जाते हुए देखा पर कभी ये नहीं सोचा था कि मैं येशु का फिर दीदार करूँगा लेकिन एक हैरत अंगेज वाक्या हुआ खुदा की बात सच हुई उन्होंने वादा किया था कि येशु को फिर जिन्दा करेंगे और कहा था कि अगर हम मानें कि येशु खुदा के बेटे हैं हमारे लिए मारे तो हम उनके साथ हमेशा जिन्दा रहेंगे मैं बहुत कुश हूँ यही तो मैं चाहता था और वो कितना अजीम वाक्या है और ये सच है तुमने कैलिप, जोवल, नेथिन और बेंजमिन के साथ देखा था और हरेट चिता हो गई थे मसीश सच मुट में कौन है आपने देखा और सुना कि मैंने कैसे येशु को खुदा माना मैंने येशु को कबूल किया अब वक्त है कि आप भी फैसला करें क्या आप अब येशु से माफित तलब करेंगे आप जवाब देंगे मेरी समझ में नहीं आता या पहले मैं अपने वालिदें से पूछ लूँ या मैं भी तयार नहीं हूँ या फिर जवाब में कहेंगे हाँ मैं येशु से कहूंगा कि इसी वक्त से मेरे अंदर सकूनत करें मैं चाहता हूँ कि येशु मेरे सारे गुनों माफ कर दे और जो कुछ मैंने सोचा या कहा या किया तुम उसे ये भी कह सकते हो कि तुम हमेशा के लिए उसके साथ रहना चाहते हो जब भी उससे हा कहोगे तो खुदा से अपने अलफास में कहना या उससे ऐसे दौा करना प्यारे खुदा मेरा इमान है कि येशू तेरा बेटा है तेरा शुक्र है कि येशू मेरी खताओं के लिए और जो कुछ मैंने बुरा सोचा या कहा या सुना है सलीब पर मारा गया है महरबानी से मेरी गुनाहों को माफ कर दे मैं येशू से इजहार करती हूँ मेरे साथ हो बलकि हमेशा मेरे दिल में रहे आप जैसा मुझे बनाना चाहते हैं उसमें मदद करें मेरे दुआ कबूल करने के लिए तेरा शुक्रिया तुम इसी वक्त ये दुआ करना पसंद करोगे अगर तुम्हरा जवाब हाँ है तो खुदा से मेरे साथ बोलो मैं धीरे धीरे दूआ करूँगा तुम मेरे पीछे पीछे बोलो प्यारे खुदा मेरा इमान है येशू तेरा बेटा है तेरा शुक्र है कि येशू सलीब पर कुरबान हुआ मैं अपने तवाँ घलतियों को मानता हूँ कि जो मैंने कहा है या किया है महरबानी से मेरे गुनाहों को माफ कर दे मैं येशु से अपने साथ और अपने अंदर रहने की दूआ करता हूँ मुझे आप अपनी मर्जी के मुताबिक बनने के लिए मदद करे मेरी दूआ कबूल करने के लिए शुक्रिया आमीन अब खुदा के वादे पर इमान रखो कि वो तुमसे महबत करता है माफ करता है और तुम्हारे अंदर हमेशा रहेगा अगर तुमने ये दूआ की है तो अपने वालेद और वालेदे को बताईए और अपने दोस्तों को भी बताईए ये अच्छे खुशखबरी है तुम अपनी जिन्दगी के बड़े कामों में से एक काम को अंजाम दे रहे हो ये नई दोस्ती येशू और उसके वालिद खुदा के साथ है खुदा को समझने और ज्यादा महबत करने के लिए चार बाते है रोजाना खुदा का कलाम बाइबल पढ़िये खुदा ने तुम्हारे लिए सेक्ड़ वादे किये है खुदा से कलाम करो तुम खुदा से किसे भी चीज़ के लिए किसी जगा किसी वक्त बात कर सकते हो अपने दोस्त येशू के बारे में दूसरों को बताए उन लोगों के साथ रहने की कोशिश करो जो येशु को प्यार करते हैं आपको येशु की सच्ची कहाने बताने के लिए हमें ये वक्त मिला अब तुम्हारी बारी है जाओ अपने दोस्तों को बताओ